बश्कार आप सभी लोगों का एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है आपके अपनी चैनल लब माई यूके में दोस्तो आज हम जी जगों मौजुद है ये है देव भूमी उत्तराखंड की सान चौकुटिया ये हरुहित की नगरी है ये हमारे सुर्ष हमराट उत्तराखं के सर्वगी स्री गोपाल बाबु गोस्वामी जी की पावन जनम भूमी है और आज हम यहां पर खड़े हैं हमें शौभाईयों मिला यहां पर आने का और अभी हम हैं मा अगनेश्चरी मा के दरबार में खड़े हैं हम और यहां की बहुत सारी ऐसी कथाएं हैं चौकुटिय कि सामने एक खास महमान है हमारे अज हूए हैं उत्राखन के उभरते हुए नेक लाकार गायक शुर्षम्राट स्री रमेज बाबु गोस्वामी यानि आरबी जी जिनने आजकल सोड नाम से जना जा रहा है तो हम सवागत करते हैं और बीजी का हम सबसे पहले तो आपका स्व देखने को मिली तो आप हमें इस चीज के बारे में क्या जानकारी देशकता है अपनी चुकुट्या के बारे में और उसको शंक्षित में जं संपरक तक ले जाते हैं तो तेह दिल से पढ़ाम करता हूं कई लोगं जो जैसे चखुट्या में आते हैं इसके बारे में जाननी पाते हैं या कहीं भी आप में देखता हूं आपके और ब्हु भी मैरे वीडियो देखे आपके आज जो जानकारी ह में चेत्र में और रंग रंगीलो गेवाड जिसका नाम मैं कह सकता हूं और आप देख सकते हैं हमारे ठीक पीछे माँ भगवती बहुत-बड़ा सुन्दर मंदिर है यह मंदिर बहुत पुराणिक मंदिर है यहां पर आप देखते हैं दुनागिरी आपने नाम सुना होगा मा दुनागिरी का तो यहां पे तीन-चार बहने जो कहते हैं कि एक अगनेरी मंदिर में उन्हें अपना इस्तान लिया दूसरा कालीगाड जो आप देखते हैं कि गोपाल बाभु गोश्वामी जी के हर कैसेट के उपर आता जैकाली का मईया तो कालीगाड मेरे गाओं में है वो मंदिर और दुनागिरी मा आप देखते हैं कि दुनागिरी में तो तीन-चार यह बहने एक देखाट में तो इन बहनों ने जब यहां पर इस्तान लिया तो यह पराणिंग मंदिर हैं यहां पर अठवार अब यह चाहते जूले यह वो सब कुछ लगने आते हैं मां के एक महिमा के बारे में आपको मैं जितना बताओं उतना कम है इसकी शक्ती बड़ी अप्रम पार है जो भी यहां पर सच्च दिल से यहां पर मांगता है मां भगुती के दरबार में उसकी हर मनो कामनाय प्रून होती हैं यह आप यह कोई मित्या नहीं है हकिकत बात है आप मां के तजबीर को देखो कि ऐसा लगेगा कि मां आपसे कुछ बोलना चाहती है ऐसा यहां पर अगनेरी मंदिर है आप कालीगाड एक वनों से चारूर घिरावे बांच और बुरांस के पेड़ों में घिरावा यह मंदिर कालीगाड जो आप देख सकते हैं उपर तो वहां मंदिर में हम आपको उसका दर्सन भी जरूर कराएंगे तो यह मंदिर यहां पर है आल लखनपूर आपने नाम सुना होगा जहां कम से कम 108 शिवलिंग हैं और जहां जिसके गुफाएं कम से कम 10 किलो मिटर तक रेंज में ज तो वही इसनान करने के लिए इस नदी में आप मैं दिखाऊं कम से कम यहां से 25-35 किलो मेटर दूर से पहाडों के भी से सुरूंग पता नहीं वह मायावी सुरूंग क्या है मैं उसको आज तक कोई भी जान नहीं सब्सक्राइब देवी देवता ही जान सकते हैं तो यहां इ सब्सक्राइब देखने को मिलेगा मैं कहता हूं आप जरूर यह चकुट्या चेत्रमाएं और बहुत खूपसत कैसा लगा आपको यह हमें काफी